अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope कि सब अच्छे से होंगे। Rubi's Cooking के एक और रेसिपी में आप सबका स्वागत है। आज मैं आलू गोभी की बहुत ही सिंपल सी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे पाँच सौ ग्राम गोभी लिया है, जिसे मैंने बड़े बड़े स्लाइसेस में ही रखा है। इसे मैंने छोटा छोटा टुकड़ा नहीं किया है। इसे हम अक्खा अक्खा ही रखेंगे भाजी में। इसे मैंने नमक डाल के पहले से रख दिया था। यहाँ मैंने दो बड़े आलू को स्लाइसेस में कट करके रखा है। इसे मैंने पानी में इसलिए रखा है कि ये काला ना पड़े। यहाँ दो बड़े प्याज को मैंने एकदम बारीक बारीक चॉप किया है। आप जितना बारीक चाहें उतना बारीक चॉप करें। हाँ, मैंने दो टमाटर को मिक्सर में प्यूरी बना लिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट, यहाँ टू स्पून मैंने दही ले लिया है। अभी हम मसाला तैयार कर लेंगे। सबसे पहले मैं एक प्याले में दही डाल लूँगी। उसके बाद सब सूखे मसाले डालेंगे। यहाँ वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च लिया है मैंने, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा सब्जी का। और आधा टीस्पून तीखी तीखी लाल मिर्च लिया है। वन टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे। आधा टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून यहाँ पे जीरा और काली मिर्च का पाउडर ले लिया है और आधा टीस्पून गरम मसाला लेंगे। और सब मसाले को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और नमक भी ऐड करना बाकी है अभी। आधा टीस्पून से ज़्यादा मैं नमक ले रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। हम ये मसाला इसलिए तैयार कर रहे हैं कि इससे कलर बहुत अच्छा आता है और दही फटता भी नहीं है। इससे सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा। इसमें मैंने टू थ्री स्पून के आसपास पानी ऐड कर दिया है कि वो अच्छे से मसाला में दही में मिक्स हो जाए। मिक्स करने के बाद हम मसाले को साइड कर देंगे और एक पैन कढ़ाई चढ़ा लेंगे सब्जी बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून ऑयल डाला है। पहले हम फ्लावर को यानी गोभी को फ्राई करेंगे, सौटे करेंगे। इसे सौटे करने से वो सब्जी में टूटता नहीं है। मैंने फ्लावर डाल दिया है तेल में। अब इसे मैं सौटे करूँगी और ध्यान ये रखें कि गैस का फ्लेम हाई ना हो, मीडियम रखें कि बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो जाए। मुझे ये स्लो फ्राई स्लो फ्राई करना है।
फ्राई करने के दौरान ही इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया था ऊपर, और टू पिंच हम हल्दी डालेंगे, जिससे फ्लावर का कलर बहुत अच्छा हो जाएगा। इसे अच्छे से सौटे करने के बाद हम एक बाउल में निकाल लेंगे। मैंने इसे निकाल लिया है। वापस कढ़ाई को क्लीन करने के बाद वापस उसमें तेल ऐड करेंगे। मैंने इसमें थ्री टेबल स्पून तेल ऐड कर दिया है। इसमें कुछ खड़े गरम मसाला ले लिया है मैंने। वन वन इंच के आसपास मैंने दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची लिया है और आधा टीस्पून हम जीरा डालेंगे। दोनों को थोड़ा चटकने देंगे। जैसे ही दोनों थोड़ा पक जाएगा हम कांदा ऐड कर देंगे। बारीक चॉप करके रखा था वही कांदा यूज़ करेंगे। कांदा को हमें अच्छे से फ्राई करना है, इसका कलर चेंज होने तक। चलाते हुए कांदा को फ्राई करेंगे। यहाँ पे कांदा का कलर चेंज हो चुका है, देख सकते हैं आप सब। इस स्टेज में हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। यहाँ पे टू टेबल स्पून मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट निकाल के रखा था, वो ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद जस्ट पाँच से छः सेकंड तक सौटे करेंगे। सौटे करने के बाद हमने जो मसाले का एक पेस्ट बना के रखा है वो ऐड करना है हमें। अब देखना इसके बाद कितना अच्छा कलर आएगा सब्जी का। मैं मसाले में थोड़ा पानी भी ऐड करूँगी। जिस बाउल में मैंने मसाला बनाया था उसी को धोकर डाल देंगे हम। मसाले को हमें वेस्ट नहीं करना है। इसमें इसे भी हम पाँच मिनट तक मीडियम आंच में भुनेंगे। अभी तक हमने टमाटर ऐड नहीं किया है। अगर आप टमाटर पेस्ट करके नहीं डालना चाहते हैं तो बारीक बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। अभी हम टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद ही बहुत ही अच्छे से हमें इसकी भुनाई करनी है, जब तक बहुत ही अच्छे से तेल रिलीज़ ना हो जाए। अच्छे से भुनाई करने के लिए ढक्कन ढक दिया है हमने। मीडियम गैस का फ्लेम रखा है। देखिए कितना अच्छा मसाला भून चुका है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। थोड़ी देर में चलाने के बाद इसमें आलू ऐड करूँगी। अभी ये ट्वेंटी परसेंट मसाला पकना बाकी है, इसके साथ आलू भी पक जाएगा। मसाले में आलू को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
आलू को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम वापस ढक्कन ढक देंगे और ढक्कन ढकने के बाद हम पाँच मिनट के लिए मीडियम आंच में आलू को और मसाले को पका लेंगे। देखिए हमारा आलू अच्छे से पक चुका है। हमें आलू को सिर्फ सेवेंटी परसेंट ही पकाना है, उसके बाद ही हम फ्लावर ऐड करेंगे। अगर साथ में आप ऐड कर देंगे तो फ्लावर फ्लावर टूट जाएगा, इसलिए हम सेवेंटी परसेंट आलू को पहले पका लेंगे। मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी यूज़ किया है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आप इसे भून कर डालेंगे ना तो इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। अभी मैं फ्लावर ऐड कर दूँगी। फ्लावर ऐड करने के बाद इसे भी हम मसाले में बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्लोली स्लोली मिक्स करने की कोशिश करें। अच्छे से मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। आप कोशिश करें कि सब्जी में आप गर्म पानी का यूज़ करें, इससे टेस्ट ख़राब नहीं होता है। मैंने यहाँ पे डेढ़ कप के आसपास पानी यूज़ किया है फ्लावर और आलू को पकाने के लिए, और मुझे थोड़ी ग्रेवी भी चाहिए था, इसलिए आप इस तरह आप इस स्टेज में जितना पतला खाना चाहते हैं उस हिसाब से इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे डेढ़ कप यूज़ किया है, जिससे आधा कप पकाने में ही सूख जाएगा, बाकी थोड़ा ग्रेवी रह जाएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ढक्कन ढकेंगे। ढक्कन ढकने के बाद मुझे सिर्फ पाँच मिनट इसे पकाना है मीडियम फ्लेम में। हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। इसे ज़्यादा ना पकाएं, नहीं तो फिर फ्लावर एकदम टूट सकता है। ढक्कन ढक दिया है, बस पाँच मिनट के लिए हमें पकाना है। पाँच मिनट हो चुका है। आइए ढक्कन खोल के चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर आया है सब्ज़ी का, और खाने में और भी टेस्टी था। मैंने ऊपर से थोड़ा हरा धनिया डाला है। चलिए इस सब्ज़ी को सर्व करके मिलते हैं। हमारा गर्मा गर्म रेस्टोरेंट स्टाइल आलू फ्लावर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। आप सबको मेरी ये सिंपल सी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मैंने इसे गार्निशिंग के लिए थोड़ी सी हरी मिर्ची कट करके रखा है। अगर आप सबको मेरी वीडियो, मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिलती रहेगी। अल्लाह हाफिज़।